Hello everyone, Sahara India का refundable आप फिर से भरना चाहते है, रिस सममिसन फॉर्म को किस तना से भरेंगे दोस्तों, आपको करना क्या है? इस तना से आपको पुछ चले का rules है ? अब कर लिए पो जैसे आप से क्लिक करेंगे इस तरह का इंटरफेस फूलेगा और यहा देखे के आपको बताया जा रहा है, यह आपका above amount 5 लाध रुप्या है तब ही आप इस form को re-summission करें और register करें नेथा 5 लाग से अभब है तो announcement date निर्धारित किया जाएगा तब आप form को re-summission करें और जो लोग re-summission के लिए apply करना चाहते हैं उनके लिए वीडियो है दोस्तों अब आपको यहां से back कर लेना है बैक करनेक बाद depositor login पर आपको click करना है जैसे आप depositor login पर click करिएगा दोस्तों अब आपको यहां करना क्या है कि यहां से आपको अपने आधार card का last four digit mobile number capture input करके get OTP पर click करना है OTP प्राप्त करने बाद आप OTP verify करेंगे तो आपका claim ID यहां आजाएगा उसको आपको copy कर लेना है या कहीं कागेज pen पर लिख लेना है फिर से आपको resubmission login पर आपको जाना है claim पर और यहां आपको अपना claim ID डाल देना है और इसके बाद capture को डाल के validate पर आपको click करना है जैसे आप validate पर click करेंगे दोस्तों OTP आएगा OTP आपको mention कर देना verify OTP पर आपको click कर देना है जैसे आप verify OTP पर click करेंगे दोस्तों यहां 5 step में आपको form को पूरा करना है scroll down करेंगे term condition को accept करेंगे agree पर click करेंगे दोस्तों देन आपको next कर देना है आपका पूरा अधार से फैच कर लेगा दोस्तों इस तरह से आएगा फिर इसके बाद आपको टेक एक्षन पर क्लिक करना है यहां आपको पास्बूक आपको अपलोड करना होगा चूच फाइल पे पास्बूक जैसे अपलोड कर देंगे यहां देखे री सम्मिशन के लिए अपलाई करने के लिए आ गया है जैसे आप इसपो क्लिक करेंगे दोस्तों क्लेम अपडेत्ट इस सकसफुली आपका दोस्तों अपडेट को गया है अब आपको यहते पर क्लिक कर देना है दोस्तों, submission generator request पर report form पर आपको click करना है दोस्तों, आपको फार में download होगा और उसमें आपको photo लगा देना है, सब कुछ अपना address हो गएर है, घोषना पत्र हो गएर है, भर के offline, फिर से आपको photo hints लेना है, photo hints ने के बाद यहां आपको upload कर देना है, upload करने के बाद दोस्तों, आ आप जैसे आप upload पर click करेंगे, आपका successfully submit हो जाएगा, 45 days में आपका claim clearance हो जाएगा, तो वीडियो को like और channel को subscribe कर दें, दोस्तों